नमस्कार दोस्तों, pre Study में आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं विटामिन से संबंधित महत्वपूर्ण 30 प्रश्न जो एग्जाम्स में बार बार पूछे गए हैं। ये प्रीवियस ईयर के जो भी एग्जाम हुए हैं उनमें जो पूछे गए हैं विटामिन से, वो 30 महत्वपूर्ण प्रश्न है। सो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, जिससे आपको ये 30 प्रश्न की जानकारी प्राप्त हो, हो सके। तो आइए बात करते हैं पहले क्वेश्चन पर। कह रहा है कि विटामिन की खोज किसने की थी? विटामिन की खोज किसने की थी? तो विटामिन की खोज किसने की थी? फंक ने की थी। कब की थी? 1911 ईस्वी में। कब? 1911 ईस्वी में। विटामिन जो है यह एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक है। क्या है? यह कार्बनिक यौगिक है। ये भी एग्जाम में पूछता है विटामिन कौन सा यौगिक है, तो यह एक कार्बनिक यौगिक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विटामिन बी सिक्स की कमी से पुरुष में कौन सा रोग होता है? तो विटामिन बी सिक्स की जब कमी हो जाती है तो पुरुष में अरक्तता हो जाता है। क्या हो जाता है? अरक्तता हो जाता है। आइए नेक्स्ट पे चलते हैं। कह रहा है कि विटामिन डी की कमी से बच्चों में कौन सा रोग होता है? विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिकेट्स होता है। क्या होता है? रिकेट्स होता है। कौन सा विटामिन हमारे शरीर में बहुत, हमारा शरीर बहुत अधिक तीव्रता से बनाता है? मतलब हमारे शरीर में कौन सा ऐसा विटामिन है जो बहुत अधिक तेजी से बनता है? तो हमारे शरीर में जो विटामिन डी होता है वह बहुत तेजी से बनता है। कौन सा vitamin? Vitamin D. Question number next पे चलते हैं। कह रहा है तंबाकू में क्या पाया जाता है? निकोटीन, हेरोइन, कोकीन। तो तंबाकू में जो प्रोटीन पाया जाता है वो क्या पाया जाता है? निकोटीन पाया जाता है। क्या? निकोटीन। और नाखून में क्या पाया जाता है? कैरेटीन। नाखून में, मनुष्य के नाखून में क्या पाया जाता है? कैरेटीन। आइए नेक्स्ट पे चलते हैं। कह रहा है कि आरक्तता में निम्नलिखित में से किसकी कमी हो जाती है? मतलब किस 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 मात्रा की कमी हो जाती है? तो किसकी हो जाती है? हेमोग्लोबिन की। किसकी? हेमोग्लोबिन जो होती है ये आरक्तता में इसकी कमी के कारण हो जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन्थ पे चलते हैं। कह रहा कि आयरन की कमी से होता है। आयरन की कमी से क्या होता है? तो आयरन की कमी से भी क्या होता है? आरक्तता होता है। किसकी कमी से? आयरन की कमी से आरक्तता भी होता है। क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि छिली हुई सब्जियों को छीलने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? मतलब छिली हुई सब्जियों को छीलने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो विटामिन सी। कौन सा विटामिन? विटामिन सी निकल जाता है। इसीलिए कभी भी सब्जियों को काट कर नहीं धुलना चाहिए, क्योंकि उसमें से विटामिन सी निकल जाता है। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन्थ कह रहा है कि स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो जो स्कर्वी स्कर्वी रोग रोग होता है वह विटामिन सी की कमी से होता है। किस कमी से होता है? विटामिन सी की कमी से क्या होता है? स्कर्वी रोग होता है। आइए क्वेश्चन नंबर टेंथ पे चलते हैं। कह रहा है विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का जो रासायनिक नाम होता है वह एस्कॉर्बिक एसिड होता है। क्या होता है? एस्कॉर्बिक एसिड होता है। और जो कैल्सीफेरॉल होता है वह विटामिन डी का होता है, ठीक है। और जो पेंटोथेनिक अम्ल होता है वह विटामिन बी फाइव का होता है। किसका? बी फाइव का कौन सा होता है? पेंटोथेनिक अम्ल। पेंटोथेनिक अम्ल जो होता है वो विटामिन बी फाइव का होता है। कैल्सीफेरॉल विटामिन डी का होता है। अगला प्रश्न कह रहा है कि विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सा धातु उपस्थित रहता है? विटामिन बी बारह में कौन सा धातु उपस्थित रहता है? तो कोबाल्ट पाया जाता है। क्या पाया जाता है? कोबाल्ट पाया जाता है विटामिन बी ट्वेल्व में। आइए नेक्स्ट पर चलते हैं। मानव शरीर संक्रमण को रोकने वाला विटामिन कौन सा है? मतलब मानव शरीर में कौन सा विटामिन है जो संक्रमण को रोकता है? तो विटामिन ए जो है वह मानव शरीर के संक्रमण को रोकता है। आइए नेक्स्ट पे चलते हैं। रक्त का थक्का जमने में मदद करने वाला विटामिन का नाम क्या है? रक्त का थक्का जमने में मदद करने वाला जो विटामिन का नाम है वह विटामिन के है। कौन सा है? विटामिन के है। ऑप्शन में है नहीं, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ सही उत्तर है। आइए क्वेश्चन नंबर चौदह पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कह रहा है? किस विटामिन के कारण रतौंधी होती है? तो विटामिन ए के कारण जो होती है वह रतौंधी होती है। किसके कारण? विटामिन ए के कारण। और विटामिन बी के कारण क्या होता है? बेरी बेरी होता है, बेरी बेरी। और विटामिन डी का क्या होता है? रिकेट्स होता है। क्या होता है? रिकेट्स। विटामिन डी के कारण क्या होता है? रिकेट्स होता है। आइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे चलते हैं। विटामिन पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि विटामिन ए का सर्वोत्तम सोर्स क्या है? विटामिन ए का सर्वोत्तम सोर्स क्या है? तो गाजर है। क्या है? विटामिन ए का सर्वोत्तम सोर्स गाजर है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर चलते हैं। टार्टारिक अम्ल किसमें नहीं पाया जाता है? तो इसमें तीन टार्टारिक अम्ल किसमें किसमें पाया जाता है, सबसे पहले ये जान लेते हैं। इमली में पाया जाता है, अंगूर में पाया जाता है और कच्चा आम में पाया जाता है। ये तीनों में पाया जाता है। और पालक में टार्टरिक अम्ल नहीं पाया जाता है। दोस्तों वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा, क्योंकि आप जितने लोग से वीडियो शेयर करेंगे उतने लोग जुड़ेंगे और उतना मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि मेरे पढ़ाए हुए को लोग पसंद कर रहे हैं। आइए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवनटीन पे। कह रहा है विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? राइबोफ्लेविन है। क्या है? राइबोफ्लेविन जो है वो विटामिन बी टू का रासायनिक नाम है। और थायमीन जो है विटामिन बी वन का है। कि, कि, किसका है? B one, vitamin B one का थायमीन है। और नियासिन क्या है? नियासिन किसका है? विटामिन बी थ्री का। विटामिन बी थ्री का है क्या? नियासिन।
अब फोलिक अम्ल किसका है? ये बी ग्यारह का है। विटामिन बी ग्यारह का क्या है? फोलिक अम्ल है। Thiamine B one, niacin B two और फोलिक अम्ल B eleven. Question number eighteen पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन कह रहा है कि निम्नलिखित में से जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? तो बी और सी जो विटामिन है वो क्या होता है? जल में घुलनशील होता है। और जो वसा में घुलनशील होता है वह कीड़ा, मतलब की ई डी ए, मतलब ए डी ई के जो होता है, यह चार विटामिन क्या होता है? वसा में घुलनशील होता है। बी और सी किस में होता है? जल में होता है। गई भैंस पानी में, गई भैंस पानी में। आइए क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है कि कैल्शियम की कमी मुख्य रूप से किस विटामिन की कमी से होती है? तो कैल्शियम की कमी मुख्य रूप से विटामिन डी की कमी से होती है। किसकी कमी से होती है? विटामिन डी की कमी से होती है। विटामिन सी जानते हैं आप लोग, स्कर्वी बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, ये बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं कि विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, तो स्कर्वी होता है। और विटामिन ए क्या होता है? रतौंधी क्या होता है? रतौंधी होता है। और विटामिन के क्या होता है? थक्का जमना होता है। थक्का जमने वाला विटामिन कहलाता है कौन सा? विटामिन के। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कह रहा है कि विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? तो पहले देखते हैं टोकोफेरॉल किसका है। टोकोफेरॉल किसका है? तो टोकोफेरॉल जो होता है यह विटामिन ई का होता है। विटामिन ई को हम क्या कहते हैं? सौंदर्य विटामिन भी कहते हैं। और फ्ली फ्लिक्विनॉन का क्या होता है? फ्लिक्विनॉन का विटामिन के होता है। विटामिन के का क्या रासायनिक नाम कहता है? फ्लिक्विनॉन होता है। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर इक्कीस पे चलते हैं। विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है? क्वेश्चन नंबर इक्कीस में बोला है कि विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी का बी फाइव का रासायनिक नाम जो होता है वो पेंटोथेनिक अम्ल होता है। क्या होता है? पेंटोथेनिक अम्ल होता है। और जो बी सेवन क्या होता है? बायोटिन होता है। ठीक है, और फोलिक अम्ल अभी आप लोग को मैं बताया है वो क्या होता है? बी ग्यारह। क्या होता है? बी ग्यारह फोलिक अम्ल होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कह रहा वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है? वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है? तो मैंने बताया था वसा में जो घुलनशील विटामिन होते हैं वह चार होते हैं, की ई डी ए, मतलब कीड़ा। क्या होता है? कीड़ा होता है, वसा में घुल जाता है। तो ऑप्शन के क्या होगा? यहाँ से सी ऑप्शन सही होगा कि यह विटामिन वसा में घुलनशील होता है। और बी सी क्या होता है? जल में घुलनशील होता है। गईल भैंस पानी में, गईल भैंसिया पानी में, जो भी कह लीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कह रहा किडनी का कार्यात्मक यूनिट क्या होता है? मतलब किडनी का जो वर्किंग यूनिट होती है वह क्या कहलाती है? तो ये इसकी जो किडनी की जो क्या कहलाती है? नेफ्रॉन कहलाती है। क्या कहलाती है? Nephron. Nephron is the unit of kidney. आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ क्या कह रहा है?
क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है? कह रहा है कि मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो जो मूत्र का पीला रंग होता है वह यूरोक्रोम की मौजूदगी के कारण होता है। किसका? यूरो, यूरोक्रोम की वजह से होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कह रहा कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन नाखूनों में पाया जाता है? कौन सा प्रोटीन नाखूनों में पाया जाता है? तो जो किरेटिन होता है, किरेटिन जो होता है वह कहाँ पाया जाता है? हमारे नाखून में पाया जाता है। कौन सा विटामिन? केराटिन विटामिन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि मानव शरीर में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? मानव शरीर में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? तो मानव शरीर में कुल अस्थियों की संख्या कितनी होती है? 206 होती है। कितनी होती है? 206 होती है। आइए सत्ताईसवें नंबर पे चलते हैं। कह रहा कि हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती हैं? हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती हैं? तो जो हमारे शरीर में मांसपेशियों की संख्या होती है वह तीन सौ चार छः सौ छप्पन होती है। कितनी होती है? 656 मांसपेशियों की कुल संख्या होती है मानव शरीर में। आइए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अट्ठाईसवां नंबर कह रहा है कि औसत मानव मस्तिष्क का वजन होता है कि मस्तिष्क का भार कितना होता है? तो जो मानव के मस्तिष्क का भार होता है वह 1360 ग्राम होता है, मतलब 1.36 केजी हम कह सकते हैं। कितना? 1.36 केजी। आइए क्वेश्चन नंबर 29 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है कि मानव शरीर में पसलियों में कितने जोड़े होते हैं? मानव शरीर के पसली, मानव शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? जो मानव शरीर होता है पसलियों की संख्या कितनी होती है? कितने जोड़े होते हैं? 12 जोड़ी होती है। आज का लास्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन है कि मानव हड्डी का मुख्य घटक क्या है? मानव हड्डी का मुख्य घटक क्या है? कैल्शियम, आयरन, जस्ता, फास्फोरस। तो मानव हड्डी का जो मेन कंपोनेंट होता है बोन का, ह्यूमन बोन का, वो क्या होता है? कैल्शियम होता है। क्या होता है? कैल्शियम होता है। आई होप फ्रेंड्स कि वीडियो आपको पसंद आया हो और इसी तरह के वीडियो को पाने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में किसी भी प्रकार की त्रुटि हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं और अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.